हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी देख रहे हैं नथिंग Impossible यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल नथिंग Impossible में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो डिस्कस करने वाले जो टॉपिक है वो सम्भववाद का है, पॉसिबिलिज्म। और हम लोग इसके बारे में पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, सम्भववाद क्या है और जियोग्राफी में इसका क्या इंपॉर्टेंस है उसको भी डिस्कस करेंगे, और किन किन जियोग्राफर्स का सम्भववाद मतलब अप्रोच मानना था और वो उसके समर्थक थे, उन सभी को देखा जाए। पहले एक बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग समझ लिया जाए कि सम्भववाद है क्या, और फिर मैं आपको पूरा उसका मतलब किसने इसको यूज किया सर्वप्रथम, इसके वर्ड को, फिर इसके प्रतिपादक कौन है, मेन कंट्रीब्यूशन किसका है सम्भववाद के विचार को फैलाने में या उसको उसका विकास करने में, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को हम लोग बात करेंगे इस पूरे वीडियो में, ठीक है। तो पहले इसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझते हैं कि सम्भववाद है क्या, ठीक है। तो पहले पढ़ते हैं, एक मोटा मैं आपको थ्योरी टाइप में बताता हूँ, फिर उसको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो मानव पर्यावरण अंतर संबंधों को व्यक्त करने वाली यह एक ऐसी विचारधारा है जिसके अनुसार मानव पर्यावरण की कठपुतली अथवा इसका दास नहीं है, ठीक है। तो ये मानव पर्यावरण, मानव और पर्यावरण के अंतर संबंधों को व्यक्त करने वाली एक ऐसी विचारधारा है जिसमें क्या होता है कि मानव जो है प्रकृति को पूरी तरह से डोमिनेट करता है या प्रभावित करता है, ठीक है। तो इस पूरे विचारधारा का मतलब है कि पहले जो नियतिवाद का जो हमारा विचारधारा था उसमें क्या होता था कि प्रकृति जो है पूरी तरह से मनुष्य को डोमिनेट करती थी या उस पर उसका पूरा प्रभाव होता था, ठीक है। बट जो इस विचारधारा में है उसके एकदम अपोजिट है। आप इसको अपोजिट समझ लीजिए कि उसमें प्रकृति प्रभाव डालती थी मानव पे, अब इसमें क्या है कि मानव जो है प्रभाव डालता है प्रकृति के ऊपर। तो ये उसी के अगेंस्ट ये विचारधारा है सम्भववाद का, यानी कि मानव जो है किसी कारण से कोई दास नहीं है, वो पूरी तरह से प्रकृति को डोमिनेट करता है, प्रभावित करता है। पूरा कॉन्सेप्ट इसका एकदम यही है। बस अब हमको यही जान लेना है कौन-कौन इसके समर्थन में थे, कौन इसके प्रतिपादक हैं और सम्भववाद के वर्ड को सर्वप्रथम किसने यूज किया था, इन सभी चीज़ों को हमको जानना है। और बाकी ये दो लाइन में जो कॉन्सेप्ट है, मेन कॉन्सेप्ट कि सम्भववाद है क्या, ये चीज़ मैंने आपको एकदम एक्सप्लेन करके इजी वे में बता दिया कि नियतिवाद के अगेंस्ट एकदम जो है सम्भववाद है, जो कि मैंने आपको अभी बताया कि प्रकृति उसमें डोमिनेट करती है और जो सम्भववाद में इसमें मानव जो है प्रकृति को प्रभावित करता है, ठीक है। आगे देखते हैं, यदि अगर मनुष्य प्रकृति से प्रभावित होता है तो वह अपनी बुद्धि, बल तथा कार्यकुशलता के आधार पर पर्यावरण को प्रभावित करता है। इसी चीज को मैंने अभी जस्ट एक्सप्लेन किया, ठीक है, अभी किया मैंने और वही चीज इसमें लिखी है, ठीक है। मैं इसको टाइप करके नोट टाइप में बनाता हूँ इसलिए कि आपको चीज़ें बहुत आसान हो, ठीक है। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में चीज़ें हैं, कोई एकदम डिफिकल्ट वर्ड नहीं, एकदम आसान वर्ड्स का यूज है इसमें, ठीक है। आगे देखते हैं, तो आगे देखते हैं इसमें। तो फिर उसके बाद आगे है कि समय बीतने के साथ साथ विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी का विकास होता है और मनुष्य की प्राकृतिक शक्तियों पर विजय पाने की क्षमता बढ़ती जाती है। यानी कि आप जैसा एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हो कि पहले जो, पहले की जो हमारी सदी थी नौ पाषाण या पाषाण, उससे पहले जब आदिवासी जीवन था लोगों का तो कैसा था, कैसे लोग अपना खाना पकाते थे, कैसे उनके पहनावे थे और कैसे घर थे उनके। लेकिन आज उसके डिफरेंट प्रेजेंट में या वर्तमान में आप देख सकते हो कि उस समय कहाँ पे थे और हम इस समय कहाँ पे हैं। उस समय प्रकृति के एकदम मतलब साथ साथ चलना होता था, बट अब इतना हम लोगों ने अपना विकास कर लिया कि हम लोग जो है प्रकृति को पूरी रूप से प्रभावित करते हैं। जैसे कि आप एग्जाम्पल पे देख सकते हो, जैसे नदियों पे डैम बनाना और फिर जो वनों को काट के एग्रीकल्चर करना, यानी कि प्रकृति को हम लोग डोमिनेट कर रहे हैं या प्रभावित कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका पूरा कॉन्सेप्ट है। जैसे जैसे हमारी क्षमता और सोचने और बुद्धि का विकास हुआ, तैसे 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 हम लोग अपने मतलब जो है जीवन के स्तर को मतलब अच्छा बेहतर करने के लिए हम लोग प्रकृति को प्रभावित करने लगे, ठीक है। आगे देखते हैं, मनुष्य ने अपनी कार्यकुशलता के बल पर आदि जीवन को छोड़कर आधुनिक जीवन में प्रवेश किया। अभी मैंने आपको बताया ना, आदि यानी कि आदिवासी जो जीवन है, मनुष्य ने अपनी जो भी बुद्धि बल और कार्यकुशलता और अपनी तकनीक का विकास करके जो है आदि मानव वाला जीवन छोड़ के वो आधुनिक जीवन में प्रवेश कर चुका है, जिसमें उसको हर सुविधाएँ हैं, चाहे वो घर से लेके हो या फिर रोड्स हो, मकान हो, खाने पीने की चीज़ें, मतलब नई नई चीज़ों का पूरा विकास कर लिया आज के आधुनिक समय में मानव जो है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, उसने वनों को काटकर कृषि शुरू की और साथ ही साथ पशुपालन का लाभ उठाया, ठीक है। अभी इन चीज़ों को मैंने आपको बताया कि कैसे प्रभावित मनुष्य कर रहा है प्रकृति को, कि वनों को काटकर उसने एग्रीकल्चर भी चालू कर दिया और पशुपालन भी करता है वो, ठीक है। आगे देखते हैं, नदियों पर बांध बनाकर सिंचाई की सहायता से मरुभूमियों में कृषि खनिजों का उपयोग कर, अभी जैसा कि मैंने ये वाली लाइन देख लीजिए आप, नदी पर बांध बनाकर मैंने इसको भी बताया आपको कि नदी पर कैसे डैम बनाकर मनुष्य जो है उससे लाभ ले रहा है, चाहे बिजली बनाना हो, चाहे फिर सिंचाई कार्य करना हो, बहुत सारे वो मतलब बहुउद्देशीय परियोजना में आता है डैम जो भी बांध होता है, ठीक है, मरुभूमियों की सिंचाई में। फिर और क्या कि जो बहुमूल्य खनिज है हमारे पृथ्वी पे, तो उनका भी वो उपयोग कर लिया, जैसे लोहा है, तांबा है, कांसा है, पीतल है, सोना है, चांदी है, मतलब इन सभी जो पदार्थ हैं, खनिज पदार्थ हैं, इसका भी आज के समय में मनुष्य पूरी तरह से भरपूर उपयोग कर रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं, उद्योग धंधे स्थापित किए और औद्योगिकीकरण भी हुआ, उद्योग धंधों को भी स्थापित किया मनुष्य ने। और नगर हो, नगर हो, सॉरी ये हो नहीं है, को है, नगर को परिवहन मार्गों का निर्माण किया, ठीक है। यहाँ हो नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ में होगा, नगर में, ठीक है।
नगर में परिवहन मार्गों का निर्माण किया, ठीक है। और यहाँ तक कि अंतरिक्ष की खोज, यह सभी मनुष्य की प्रकृति पर विजय के उदाहरण है, ठीक है। तो और लास्ट वाली जो लाइन है इसमें कि मतलब मनुष्य यहाँ तक ही सीमित नहीं रह गया, वो अंतरिक्ष तक की खोज किया, अंतरिक्ष में और भी अपने ज्ञान को बढ़ाया, ठीक है। तो मनुष्य ये नहीं कि अपने पृथ्वी के, अ, चीज़ों, अर्थ पे जितनी भी चीज़ें हैं उनकी जानकारी को जान लिया तो वहीं तक वो शांत हो गया, नहीं, मनुष्य की जो जानने की इच्छा है बहुत ही, अ, आगे तक है और वो जानने की इच्छा हमेशा रखता है, तो जिसके कारण से वो अंतरिक्ष तक पहुँच गया। यानी कि किस प्रकार मतलब इस पूरी कॉन्सेप्ट में जो है आपको ये बताया जा रहा है कि किस प्रकार मनुष्य जो है डोमिनेट कर रहा है प्रकृति को, यानी कि प्रभावित कर रहा है, ठीक है। इस पूरे कॉन्सेप्ट में ये समझाने का प्रयास हुआ है, ठीक है। अब आगे हम लोग देखेंगे कि संभववाद वर्ड को यूज किसने किया, उनका क्या कॉन्सेप्ट था, ठीक है, उसको आगे देखते हैं। तो इसमें आगे देखते हैं हम लोग, तो मानव सभ्यता के विकास को ध्यान में रखते हुए विश्व भर में भूगोल, सॉरी ये नेताओं नहीं है, वेताओं हैं, गलत है, ठीक है, भूगोल वेताओं होगा, ठीक है, जगह नहीं है, मैंने नहीं लिखा, सॉरी, फिर से मैं लिख दे रहा हूँ, भूगोल वेता, ठीक है, इस टाइप से थोड़ा सा टाइप में मिस्टेक हो गया, नेताओं नहीं है, ठीक है। भूगोल वेताओं ने 20वीं शताब्दी के आरंभ में निश्चयवाद को छोड़कर संभववाद को अपनाना शुरू कर दिया, ठीक है। तो जैसे जैसे, अ, जियोग्राफर्स को लगा कि हाँ मनुष्य का सचमुच, अ, प्रकृति को डोमिनेट कर रहा है या प्रभाव डाल रहा है अपना, तो वो वैसे वैसे नियतिवाद की जो विचारधारा को फॉलो करते थे वैसे वैसे छोड़ के वो संभववाद की विचारधारा की तरफ रुख किए या मुड़े, ठीक है। अ, फिर आगे इसमें देखते हैं, तो आगे इसमें है कि पीटर हैगेट ने संभववाद की परिभाषा देते हुए कहा कि निश्चयवाद के विपरीत संभववाद भौगोलिक स्थिति के होते हुए भी मनुष्य को व्यवहार के वैकल्पिक प्रारूप का चयन करने की स्वतंत्रता पर बल देता है, ठीक है। तो संभववाद की विचारधारा, अ, का ये मतलब पीटर हैगेट के, अ, मतलब पीटर हैगेट थे, उन्हें जो परिभाषा दी संभववाद की, यह बताया कि जो संभववाद की विचारधारा है वो मनुष्य को, अ, जो भी मतलब पृथ्वी पे जो भी, अ, मतलब संसाधन है उनके वैकल्पिक रूप हों या, अ, स्थायी रूप हों, उन सभी को मतलब यूज करने का जो है पूरी तरह से छूट देता है ये संभववाद की विचारधारा, ठीक है। ये बताता है मतलब मनुष्य अपनी कार्य क्षमता और कुशलता और बुद्धि के बल पे जो मतलब वो करना चाहता है वो कर सकता है, ठीक है। ये संभववाद के, अ, डेफिनेशन पीटर हैगेट के द्वारा दिया गया है संभववाद के बारे में, ठीक है। आगे देखते हैं कि संभववाद को वर्ड सबसे पहले किसने यूज किया था, उसको भी देखते हैं।
तो बात कर रहे हैं हम लोग लुसियन फेवरे की, ठीक है। तो लुसियन फेवरे ही पहले ज्योग्राफर थे जिन्होंने संभववाद वर्ड का यूज किया था और कुछ उसके बारे में एक्सप्लेन भी किया था, बताया था, ठीक है। संकल्पना पूरी तरह से जो है इसका प्रचलित नहीं हो पाया, लेकिन इन्होंने ही पहले फाउंड, अगर माना जाए कि यूज करने वाले पहले तो ये हैं, लेकिन पूरी तरह से उसको प्रख्यात या विख्यात करने वाले जो थे विडाल डिला ब्लास थे, ठीक है। तो लुसियन फेवरे के बारे में जान लेते हैं क्या अप्रोच था इनका संभववाद के द्वारा। तो ये फ्रांसीसी विद्वान लुसियन फेवरे ने पहली बार संभववाद की संकल्पना का प्रयोग किया था या संभववाद शब्द का भी यूज किया था, ठीक है। ये एक फ्रांसीसी ज्योग्राफर थे। उनके अनुसार मनुष्य एक भौगोलिक अभिकर्ता, सॉरी यहाँ पे बीच में गैप हो गया, अभिकर्ता है और न्यूनतम नहीं है। यानी कि जो मनुष्य है वो भौगोलिक अभिकर्ता या जो भी कस्टमर है, समझ लीजिए कस्टमर है या उपभोक्ता है, ठीक है, और वो न्यूनतम नहीं है। न्यूनतम का मतलब कि ये नियतिवाद के बारे में बता रहे हैं कि न्यूनतम नहीं है, जिसमें कि नियतिवाद में जो है मनुष्य को एकदम जो है दास माना जाता था और वो प्रकृति से पूरी तरह से, मतलब प्रकृति हर तरह से उसको प्रभावित करती थी, इस बात में जिक्र कर रहा है, कर रहे हैं लुसियन फेवरे। और ये भी बता रहे हैं इसमें कि वो एक प्रकार का उपभोक्ता है। और फिर आगे उन्होंने यह बताया, उन्होंने आगे चलकर यह लिखा कि यहाँ आवश्यकताएं हैं अपितु सर्वत्र संभावनाएं हैं और मानव इन संभावनाएं, संभावनाओं के उपयोग करने के निर्णय का स्वामी है, ठीक है। तो उनका ये पूरा तरह से मतलब कॉन्सेप्ट था, ये पूरी तरह से वो एक्सप्लेन कर रहे थे कि जो है पृथ्वी पे बहुत सारी संभावनाएं हैं और जो मनु, मनुष्य है, हम हैं, जैसे कि आप हैं, तो अपनी कार्य कुशलता और बुद्धि और अपने ज्ञान के बल पे जो है इन सभी चीज़ों का उपयोग कर सकते हैं। और जो है हम खुद के स्वामी हैं, मतलब मनुष्य खुद के स्वामी है, मतलब कोई उसको प्रभावित नहीं कर रहा है। तो इनका पूरा ये कॉन्सेप्ट था बताने का, ठीक है। आगे देखते हैं अगले जो जियोग्राफर्स हैं जो संभववाद के मेन कॉन्सेप्ट यानी कि मेन प्रचलित करने वाले संभववाद को, ये थे विडाल डिला ब्लास महोदय, ठीक है। तो इन्होंने पूरे संभववाद को एकदम क्या बोला कि एकदम फेमस कर दिया, जो भी बोल सकते हैं करंट की लैंग्वेज में फेमस कर दिया या प्रख्यात कर दिया या प्रचलित कर दिया, ठीक है। तो फ्रांस के विडाल डिला ब्लास को सही अर्थों में संभववाद का संस्थापक माना जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो लुसियन फेवरे थे संभववाद वर्ड का यूज किया था और कुछ उसके बारे में एक्सप्लेन किया था, लेकिन जो इसको ख्याति मिली संभववाद को वो विडाल डिला ब्लास के द्वारा मिली, इसलिए इनको संस्थापक माना जाता है संभववाद का, ठीक है। और एक और कॉन्सेप्ट इसमें देख लेते हैं हम लोग। उनकी मृत्यु के बाद 1923 में उनकी पुस्तक मानव भूगोल के सिद्धांत में मानव भूगोल के संबंधित सिद्धांत छपे थे, ठीक है। इस पुस्तक के द्वारा, सॉरी, इस पुस्तक के दूसरे भाग में ब्लास मानव द्वारा वातावरण के विकास की विधियों और मानवीय संस्कृतियों का विश्लेषण किया है, ठीक है। तो ये जो इनकी पुस्तक थी मानव भूगोल के सिद्धांत, इसको तो आप याद रखना जरूर से, लेकिन इसमें जो क्या मटेरियल था, क्या कॉन्सेप्ट था, वो पूरी तरह से मानव भूगोल से संबंधित सिद्धांत पूरे उस कॉन्सेप्ट मतलब बुक्स में छपी हुई थी या पूरी बुक में उन्होंने लिखी थी, ठीक है। और वो उनके मतलब बुक के दो पार्ट्स थे, तो दूसरे भाग में मानव द्वारा <clears throat> वातावरण के विकास यानी कि मानव किस प्रकार से वातावरण को प्रभावित करता है उन सभी चीज़ों के बारे में उन्होंने एक्सप्लेन किया था और मानव की संस्कृतियों के बारे में भी विश्लेषण किया था, ठीक है। तो आगे देखते हैं। तो आगे इसमें है हमारा कि इन्होंने भौगोलिक एकता का सिद्धांत दिया। भौगोलिक एकता या पार्थिव एकता जो भी कह लें, पार्थिव एकता भी पूछता है, भौगोलिक एकता भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। भौगोलिक एकता का सिद्धांत दिया और फिर के अतिरिक्त मनुष्य को सक्रिय कारक भी माना, ठीक है। पार्थिव एकता का तो सिद्धांत दिया, लेकिन जो संभववाद का अप्रोच भी रखते थे, तो ये मनुष्य को जो है एकदम सक्रिय कारक मानते थे, यानी कि जो मनुष्य है वो कार्यशील है, मतलब सक्रिय है और जो भी है पूरी तरह से प्रकृति को डोमिनेट भी करता है अपने कार्य के द्वारा, ठीक है। तो इनका पूरा ये कॉन्सेप्ट था। तो संभववाद पढ़ रहे हैं तो पूरा डिटेल में इनके नहीं जाएंगे, बस संभववाद की क्या क्या इनके कॉन्सेप्ट थे उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। चूंकि हम लोगों ने फ्रांसीसी जियोग्राफर्स को जब पढ़ रहे थे तो उनके पूरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी, ठीक है। आगे देखते हैं जीन ब्रून्स के बारे में। तो जीन ब्रून्स क्या रखते थे संभववाद के बारे में अपने विचार को, ठीक है। तो जीन ब्रून्स ब्लास के शिष्य थे, ठीक है। ये भी फ्रांस फ्रांस से ही बिलोंग करते थे और संभववाद का कट्टर समर्थक भी थे, यानी कि पूरी तरह से संभववाद के कट्टर समर्थक थे, ठीक है। उसकी पुस्तक मानव भूगोल सन 1910 में प्रकाशित हुई। इस पुस्तक में जीन ब्रून्स ने ब्लास्ट, सॉरी ये गलत लिखा है यहाँ पे, ब्लास होगा, ठीक है, ब्लास होगा, यहाँ पे भी लिख देता हूँ मैं, ठीक है। टाइप में मिस्टेक्स हो जाता है टाइप करने में, ठीक है, तो आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। तो देखते हैं इसको आगे। तो जो ये कट्टर समर्थक थे, अभी यहाँ तक देखा, उसकी पुस्तक मानव भूगोल जो है कि 1910 में यानी कि 1910 में प्रकाशित हुई। इस पुस्तक में जीन ब्रून्स ने जो है ब्लास के विचारों को, ये गलत है ब्लास्ट अभी मैंने बताया आपको, ब्लास के विचारों को ही आगे नहीं बढ़ाया बल्कि मनुष्य पर्यावरण संबंधों को भी विस्तार पूर्वक समझाया था अपनी किस पुस्तक में, मानव भूगोल में, जो कि 1910 में प्रकाशित हुई। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आपको, मैंने इस टाइप से बताया कि जीन ब्रून्स की जो फेमस बुक है जो 1910 में या 1910 में प्रकाशित हुई वो कौन सी बुक है, तो आप बोले मानव भूगोल, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आप नोट कर सकते हो। आगे देखते हैं, फिर अगले जो जियोग्राफर हैं वो ईसा बोमैन है, ठीक है। तो ये क्या संभववाद के बारे में बताते हैं, इनको भी देखते हैं। ईसा बोमैन ने अपनी पुस्तक में पर्यावरण पर मनुष्य के प्रभाव को उजागर किया, ठीक है। इन्होंने अपनी जो लेखन कार्य या रचना की है तो उसमें जो है मनुष्य के प्रभावों को एक्सप्लेन किया है, ठीक है।
ईसा बोमेन ने बताया कि वातावरण के भौगोलिक तत्व संकुचित तथा विशिष्ट अवस्था में ही स्थित हैं, ठीक है। जैसे ही मानव के संपर्क में आते हैं वह मानवता की भांति परिवर्तनशील हो जाते हैं, ठीक है। तो जैसा कि इन्होंने एक्स, अ, मतलब एक्सप्लेन कर रही हैं ईसा बोमेन जो बता रहे हैं कि वातावरण में जो भौगोलिक तत्व हैं वो संकुचित हैं या मतलब, अ, किसी न किसी कारण से वो एक जगह, अ, एकत्रित हैं, इकट्ठे हैं, और उनकी जो भी मतलब विशिष्ट अवस्था है, कुछ भी हो, या कच्चे मटेरियल जिसको हम लोग बोलते हैं ना कि कच्चा मटेरियल है, फिर उसको प्रोसेस करके अपने काम की चीज़ों में उपयोग में लाते हैं। जैसे सोना हुआ आपका, तो वो क्या मतलब कि पूरी तरह से जैसा कि हम लोग बिस्किट देखते हैं वर्तमान समय, सोने के बिस्किट्स जो बनते हैं तो वो उस अवस्था में नहीं होता, हम उसको, अ, माइनिंग करके निकालते हैं बहुत छोटे-छोटे कट्स में और उसको प्रोसेस करते हैं, ठीक है, और फिर उसको जो अभी करंट में जो आप बिस्किट देखते हैं तो उस अवस्था में वो आता है, ठीक है। तो इसी चीज़ को उन्होंने एक्सप्लेन करके बताया कि विशिष्ट अवस्था में स्थित होते हैं, लेकिन मानव क्या होता है, अपनी कार्यकुशलता और जो भी बुद्धि और विवेक से उन चीज़ों को अपने काम के उपयोग में लाता है, ठीक है। तो मतलब पूरी तरह से सम्भववाद का आपको कॉन्सेप्ट मैंने बहुत ही ईजी वे में ख़त्म करने की कोशिश की, आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा वीडियो। तो वीडियो को बनाने में बहुत सारा टाइम लगता है फ्रेंड्स। आ, मैं देखता हूँ वीडियो में बहुत कम लाइक्स आप लोग करते हैं, मतलब अप्रिसिएट नहीं करोगे यार तो मैं कैसे वीडियो बनाऊंगा बताओ। अब सत्तर अस्सी लोग, अ, वीडियो देखते हैं, उसमें से चार पाँच लोग बस लाइक करते हैं, मतलब चार पाँच लोगों के लिए ही बेनिफिशियल वीडियो है। अरे अरे यार, मतलब थोड़ा सा तो कुछ मतलब करना चाहिए आपको कि यार अप्रिसिएट करें, इतने टाइम लगाता हूँ मैं, ठीक है। तो आपको अच्छा नहीं लगे तो भी कमेंट करके बता सकते हो, कम से कम लाइक ना करो तो डिसलाइक भी करोगे तो इससे भी तो समझ में आएगा मुझे कि क्या प्रॉब्लम है आपको, तो डिसलाइक भी किया करो अगर नहीं समझ में आ रहा है, अगर नहीं पसंद है तो, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही, ठीक है। मैंने पूरे कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझाने की कोशिश की, I hope आपको अच्छा भी लगा होगा। तो आप वीडियो को लाइक करें, ठीक है, लाइक करें, फिर उसके बाद आप इसको शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। इंपॉर्टेंस आपको लगता है कि इस चीज़ों के बारे में अपने फ्रेंड्स को जानना चाहिए तो इसको शेयर कर सकते हैं। और फिर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है, सब्सक्राइब जरूर करें। और फिर उसके बगल में बेल आइकन का बटन होता है, सॉरी, उसके बगल में जो आपका बेल आइकन का ये बटन होता है, ठीक है, इसको आप ज़रूर प्रेस कर लें, ठीक है। तो ये जो घंटी का निशान है आपका, ये ऐसे कुछ हो जाएगा जब आप एक्टिव करेंगे, ठीक है। एक मतलब अब जो अपडेट हुआ है यूट्यूब में, तो उसमें क्या हो रहा है कि बेल आइकन पे जाने पे आपको त्री, तीन ऑप्शन दे रहे हैं। उसमें नन पे, मतलब एक तो नोटिफिकेशन ऑन होगा लेकिन दिखाई नहीं देगा, लेकिन जिस घंटी पे आपका ये सबसे ऊपर देगा, ऑल लिखा रहेगा उस पर, उस पर इस तरह का सिंबल बना होगा, आप उसको सेलेक्ट करोगे तो सारा नोटिफिकेशन आप पे चला जाएगा, ठीक है। एकदम कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस नहीं होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक था नवनियतिवाद का, उसको डिस्कस करेंगे। और उसके बाद एक आध और टॉपिक्स है उसको मतलब डिस्कस करने के बाद मुझे लगता है कि थॉट का जो पूरा मतलब कॉन्सेप्ट ख़त्म हो जाएगा, मतलब थॉट कंप्लीट लगभग हो चुका है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग जो यूनिट पे डिस्कस करेंगे वो होगा हम लोग का जियोमॉर्फोलॉजी ख़त्म करेंगे, और फिर उसके बाद मतलब पूरा जो भी यूनिट है, जितने भी हमारे टेन यूनिट्स हैं यूजीसी के नेट अकॉर्डिंग, लेकिन हम लोग ये टेन यूनिट अगर कंप्लीट करते हैं तो ये हम लोग को PGT, TGT और भी first grade के Exam जो भी हैं और जो भी मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर के Exam, उन सब में हेल्प करने वाले हैं। ये नहीं पर्टिकुलर मैं बता रहा हूँ आपको कि ये बस जो हम लोग मतलब कंप्लीट कर रहे हैं तो ये बस हम लोगों को क्या बोलते हैं कि UGC NET के लिए काम करेगा, TGT नहीं, ये ज्योग्राफी से रिलेटेड जितने भी Exam है उसमें आपको पूरी तरह से हेल्प करेंगे, आप मानो या ना मानो, आप इन कॉन्सेप्ट को अगर अच्छे से तैयार कर रहे हो तो, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।